अगबरते यूपी सरकार ने NSG के तरज पर अब स्टेट लेबल की कमांडो फोर्स तयार करने का फैसला लिया है यह फोर्स आतंकी हमलों जैसे सिदिस से निपटने के लिए खासत और से ट्रेंड होगी इसमें ड्रैबर से लेकर कम्मुनिकेटर तक सभी फाइटर होंगे आतंकियों की खैर नहीं यूपी में मिलेगा कड़ा जवाब स्पॉर्ट के फाइटर देंगे जवाब आतंकियों को मात देगा यूपी मुंबई 26-11 हमले में आपने NSG की बहादुरी देखी ही होगी अब यूपी की सरकार भी इसी तरज पर एक तेज तर्रार फोर्स बनाईगी इस कमांडो फोर्स को स्पेशल पुलिस ऑपरेशन टीम यानि स्पॉर्ट का नाम दिया गया है अगर सूबे के किसी भी हिस्से में आतम की वारदात होती है तो ये फोर्स NSG के पहुँचने से पहले ही मौके पर पहुँचकर मोर्चा समाल लेगी आदुनिक हतियारों से लैस स्पॉर्ट के कमांडो किसी भी परिस्थिती में आपरेशन को अन्जाम देने में माहिर होंगे तीमें इस स्पेशल पुलिस आपरेशन टीम के अंदर होंगी और उनको इस तरीके से प्रशिक्षेत और डिप्लॉई किया जाएगा कि अगर कहीं भी कोई घटना होती है वो चाए गंबीर अपराधिक प्रविती की हो या तंगवादी घटना हो या कोई किडनापिंग रेस्क्यू जैसा आपरेशन हो तो दो घंटे के अंदर यूपी में कहीं भी हमारी पहली टीम पहुँच पाईगी राज्य सरकार ने स्पॉर्ट के गठन को मनजूरी दे दी है इसका मुख्याल है अमौसी एरपोर्ट के नजदीक बनाया जा रहा है जिसके लिए सरकार ने 110 करोड का बजट भी पास कर दिया है इस कमांडो फोर्स के प्रभारी डी आई जी लेवल के अधिकारी होंगे जो एटियस की एक विंग की तरहां काम करेगी दर असल एटियस आपरेशन के साथ साथ आतंकियों को गिरफतार भी करती है और कोर्ट प्रोसीकूशन के साथ इन्वेस्टिकेशन जैसे काम भी उसके ही जिम्मे होते हैं ऐसे में स्पॉर्ट कमांडो की एक डेडिकेटड टीम खुद से काम करेगी इसके लिए प्रशिक्शन केंदर पुरी तरीके से तयार हो चुका है और इसमें अंतराश्टियस्तर के प्रशिक्शकों को हम लोग यूपी से लेंगे और आने केंदरी बलों से भी डेपुटेशन पर लेने के इसमें योजना है और तीन-तीन महीने में हमारी तीन-तीन टीमें तयार हो जाएंगे तो हम लोग को पूरी आशा है कि नौ महीने के अंदर ये यूनिट पूरी तरीके से क्रियाशिल हो जाएगी और सभी नौ टीमें यूपी को किसी भी तरह के खत्रा चाया आतिंगवाद का हो चाया अपराद का हो उससे महफूज रखने के लिए काम कर रही है ATS की स्पॉर्ट टीम हाई रिस्क आपरेशन्स को अंजाम देगी जिसमें स्नाइपर टीम, बम डिस्पोजल एक्सपर्ट, डॉग स्कॉयर्ट के साथ ड्राइवर से लेकर कम्मुनुकेटर तक सभी फाइटर होंगे आतंकी खत्रे से निपटने के लिए उत्तर प्रदेश एक ऐसी कमांडो टीम तयार कर रही है जिसका नाम है स्पॉर्ट, स्पॉर्ट टीम, NSG के आने तक आतंकियों से पूरी तरीके से मोर्चा लेने में सक्षम होगी या तो NSG की जवूरत ही नहीं पड़ेगी या फिर NSG के आने तक आतंकी मिशन को रोंग देगी कैमरामैन शानव आज के साथ शिवा तिवारी नेशनल वाइस लखनव